Hi everyone, welcome all of you. आज हम एक एक टॉपिक स्टडी करने वाले हैं, that is chemical oxygen demand, जो कि आप एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग के अंदर स्टडी करते हो। जो ये Cod होती है, जो BOD biochemical oxygen demand होता है, मोस्टली इनमें तो कुछ कन्फ्यूजन्स होती हैं। टॉपिक बहुत आसान है बट फिर भी समझने में काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस आती हैं। तो आज हम इस टॉपिक को स्टडी करते हैं। Chemical oxygen demand है क्या, क्यों हम इस पैरामीटर की स्टडी करते हैं, ये पैरामीटर हमारी किस चीज़ में हेल्प कर रहा होता है, तो सारे पैरामीटर्स के बारे में आज हम स्टडी करने वाले हैं। बच्चे देखिए, Chemical oxygen demand ये क्या होती है, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए। The total oxygen required, the total oxygen required, the total oxygen required to carry out decomposition of total organic matter. Total organic matter, organic matter बच्चे biodegradable and non biodegradable. Total कितनी ऑक्सीजन लगेगी to carry out the decomposition of total organic matter, इस चीज को हम लोग बोलते हैं COD, chemical oxygen demand. अब ये चीज हमने लिख तो दी है यहाँ पे, ये बताना क्या चाह रहा है यहाँ पे। जब हम बात करते हैं वेस्ट वाटर के अंदर, वेस्ट वाटर में हमारा मेन कंसर्न रहता है पानी के अंदर प्रेजेंट ऑर्गेनिक मैटर की कॉन्सेंट्रेशन को फाइंड आउट करना। ऑर्गेनिक मैटर की कॉन्सेंट्रेशन हम फाइंड आउट करते हैं वेस्ट वाटर के अंदर। ये तुम्हारा वेस्ट वाटर सैंपल है, इस वेस्ट वाटर में बच्चे ऑर्गेनिक मैटर कितना है ये आप बताना चाहते हैं, बट आप ऑर्गेनिक मैटर की जब आप कॉन्सेंट्रेशन निकालना चाहते हैं इस वेस्ट वाटर के अंदर, तो आप डायरेक्टली ऑर्गेनिक मैटर की कॉन्सेंट्रेशन नहीं निकाल पाओगे, because there are n number of organic matters which are present in your waste water sample. तो आपको n number of test perform करने पड़ जाएंगे, तब जाके आपके पास रिजल्ट निकलते हैं। तो ऐसा हम प्रैक्टिकली नहीं करेंगे because it will be time taking process and cost भी आएगी इसके अंदर। सो, हमने दूसरा तरीका निकाला पानी में ऑर्गेनिक मैटर की कॉन्सेंट्रेशन निकालने के लिए। पानी में ऑर्गेनिक मैटर की कॉन्सेंट्रेशन निकालने के लिए हमने दूसरा तरीका निकाला, हमने निकाला in in terms of oxygen. ये पैरामीटर आया Cod. ये कैसे क्या है, कैसे बता रहा है। हम क्या करेंगे, हम पानी में केमिकल्स डालते हैं, हम पानी में केमिकल डालेंगे, ये केमिकल जाके इन ऑर्गेनिक मैटर को डिकम्पोज करेगा, ऑक्सीडाइज करेगा ऑर्गेनिक मैटर को। तो हमने पानी में कोई केमिकल डाला, that is oxidising agent हम पानी में डालते हैं और ये हमारे ऑर्गेनिक मैटर को क्या कर दे रहे हैं, ऑक्सीडाइज कर दे रहे हैं। और हमें ये कॉन्सेप्ट पता है कि जब भी रिएक्शंस हो रही है आपस में तो उसमें ग्राम इक्विवेलेंट का कॉन्सेप्ट ऑलवेज वैलिड रहता है। ग्राम इक्विवेलेंट क्या बोलता है आपका कि one gram equivalent of anything reacts with one gram equivalent of any other thing. किसी भी कंपाउंड का कोई भी आपके पास कोई भी चीज पानी के अंदर प्रेजेंट है, अगर दो आपस में पैरामीटर रिएक्ट कर रहे हैं तो एक ग्राम इक्विवेलेंट किसी दूसरे एक ग्राम इक्विवेलेंट के साथ क्या करेगा, रिएक्ट करेगा।
तो पानी में ऑर्गेनिक मैटर ऑक्सीडाइज होगा। ऑर्गेनिक मैटर को ऑक्सीडाइज कौन करवाएगा? ये केमिकल, जो हम पानी के अंदर केमिकल डालने वाले हैं। तो ये केमिकल पानी में क्या करेगा? ऑक्सीडाइज कर देगा। किसको? ऑर्गेनिक मैटर को। ऑर्गेनिक मैटर को केमिकल ऑक्सीडाइज करेगा तो जितने ग्राम इक्विवेलेंट ऑक्सीजन कंज्यूम होगी उतने gram equivalent organic matter decompose हो जाएंगे। तो हम यहाँ पे कॉन्सेप्ट किसका लगाएंगे? ग्राम इक्विवेलेंट का। अब ग्राम इक्विवेलेंट आप लोगों को पता है कि ग्राम इक्विवेलेंट होते क्या हैं, तो हम यहाँ पे कॉन्सेप्ट किसका लगाएंगे बच्चे? ग्राम इक्विवेलेंट का। ये हम लोग क्लास में भी डिस्कस करते हैं, पूरे डिटेल में हमारा स्टडी चलता है यहाँ पे। जब हम एल्केनिटी स्टडी करते हैं, पानी की हार्डनेस निकालते हैं, तो रो वाटर इंजीनियरिंग में हम पूरे डिटेल में डिस्कस कर रहे होते हैं ग्राम इक्विवेलेंट के कॉन्सेप्ट को। आपको क्लासेस के अंदर भी पूरे डिटेल में बताया हुआ है कि ग्राम इक्विवेलेंट कैसे निकालते हैं। सो ग्राम इक्विवेलेंट क्या होता है कि जब हम ये क्या बताना चाह रहे हैं कि अगर कोई भी केमिकल हम पानी में डालेंगे तो उसका एक ग्राम इक्विवेलेंट अगर ऑक्सीजन कंज्यूम हो रही है तो एक gram equivalent organic matter decompose हो जाएगा। तो इसका मतलब हम यहाँ पर कहीं ना कहीं ये पैरामीटर निकालने वाले हैं कि कितने ग्राम इक्विवेलेंट हमारा केमिकल यूज हो रहा है। जितने ग्राम इक्विवेलेंट का हमारा पैरामीटर यूज हो रहा है, यानी उतने ग्राम इक्विवेलेंट की ऑक्सीजन कंज्यूम हो रही है, उतना ही ग्राम इक्विवेलेंट का ऑर्गेनिक मैटर बच्चे क्या हो रहा है, डिकम्पोज हो रहा है। तो हम ऑर्गेनिक मैटर की कॉन्सेंट्रेशन डायरेक्टली नहीं बता रहे हैं, इनडायरेक्टली बता रहे हैं in terms of oxygen equivalent. तो ऑक्सीजन के कितने इक्विवेलेंट लगेंगे इस ऑर्गेनिक मैटर के इक्विवेलेंट्स को डिकम्पोज करने के लिए? जितने ऑक्सीजन के इक्विवेलेंट लगेंगे उतने ही ऑर्गेनिक मैटर के इक्विवेलेंट्स पानी के अंदर प्रेजेंट होंगे। तो ये, ये हमारे पास कॉन्सेप्ट होता है। तो इसीलिए हमने क्या लिखा कि टोटल कितनी ऑक्सीजन लग रही है। अब तुम्हें अगर ग्राम इक्विवेलेंट पता है कि इतने ग्राम इक्विवेलेंट की ऑक्सीजन कंज्यूम हो गई है, तो तुम यहां से क्या कैलकुलेट कर सकते हो, टोटल ऑक्सीजन कैलकुलेट कर सकते हो। ऑक्सीजन ग्राम इक्विवेलेंट तुम्हें पता है, मल्टीप्लाई कर दोगे इक्विवेलेंट वेट ऑफ ऑक्सीजन से तो तुम्हें वेट ऑफ ऑक्सीजन मिल जाता है। तो कितने टोटल कितनी ऑक्सीजन लग रही है to carry out decomposition of total organic matter, इस oxygen demand को बोलते हैं Chemical oxygen demand. इसको क्या बोलेंगे हम, Chemical oxygen demand, कि total oxygen required to carry out decomposition of total organic matter. और ऑर्गेनिक मैटर तुम्हारे दोनों बायोडिग्रेडेबल भी और नॉन बायोडिग्रेडेबल भी। क्लियर है पॉइंट? इसको और थोड़ा डिटेल में स्टडी करते हैं। अब कैसे निकालते हैं, हम करेंगे क्या, पानी के अंदर ये हमारे पास वाटर सैंपल है, this we have a water sample, ये हमारे पास एक पानी का सैंपल होगा, ये हमारा एक वाटर सैंपल है। इस वाटर सैंपल में हम लोग ऐड करते हैं ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है जो बच्चे हमारे पास K two C R two O seven. जरूरी नहीं है कि आप यही ऐड करोगे, आप कुछ और भी ऐड कर सकते हो, बट हम स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ऐड कर रहे हैं K two C R two O seven.
स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हमने ऐड किया, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट किसको बोलते हैं? जो अपने सामने वाले कंपाउंड को ऑक्सीडाइज करेगा। This is a potassium dichromate. Chromium के दो मोल है बच्चे, Potassium dichromate होता है। तो वाटर सैंपल है K two C R two seven. ये जो तुम्हारा वाटर सैंपल होता है बच्चे, ये एल्केलाइन नेचर का होता है, ये एल्केलाइन नेचर का होता है, ये एल्केलाइन नेचर का, इसकी पीएच ज्यादा मिलती है आपको साथ से, एल्केलाइन नेचर का। और एल्केलाइन नेचर में या एल्केलाइन मीडियम में ये जो तुम्हारे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स होते हैं, इनकी जो ऑक्सीडाइजिंग पावर होती है वो कम हो जाती है। ये जो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स हैं, इनकी ऑक्सीडाइजिंग पावर क्या हो जाती है बच्चे, कम हो जाती है। इसीलिए हम मीडियम को क्या कर देते हैं, एसिडिक कर देते हैं। तो हम पानी के अंदर एच टू एस ओ फोर मिला देते हैं। तो हमने पानी में एच टू एस ओ फोर मिलाया, जिसकी वजह से तुम्हारा जो मीडियम है, वाटर सैंपल जो एल्केलाइन था, अब वो एसिडिक बन गया है। और एसिडिक मीडियम में ऑक्सीडाइजिंग पावर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की बढ़ गई है। अब इतना ही नहीं, तुम साथ में अपने वाटर सैंपल को ये काम करने के बाद हीट भी करते हो, बॉईल करते हो सैंपल को, तो हीट प्रोवाइड करते हो, एनर्जी दे रहे हो, डिकम्पोजिशन और ज़्यादा हो जाए, रेट ऑफ डिकम्पोजिशन बढ़ाने के लिए, तो डिकम्पोजिशन में तुम हेल्प कर रहे हो। तो यहाँ पर हम लोग टेम्परेचर प्रोवाइड करते हैं, दो से तीन घंटे के लिए हम लोग हीटिंग कर रहे होते हैं, टू टू थ्री आवर्स के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे हीटिंग करेंगे। नाउ तुम पानी में K two C R two seven डाल रहे हो, तो तुम्हें पता है कि तुमने पानी में K two C R two seven कितना ऐड किया है। मान लेते हैं कि तुमने पानी में K two C R two O seven के एक्स ग्राम इक्विवेलेंट ऐड कर दिए। ये मान लेते हैं कि तुमने पानी में, क्योंकि तुम कितना डाल रहे हो अमाउंट, 20 ग्राम डाल रहे हो, 50 ग्राम डाल रहे हो, 100 ग्राम डाल रहे हो, तो उसके ग्राम इक्विवेलेंट तुम्हें पता लग जाएगा। ग्राम इक्विवेलेंट कैसे निकालते हैं, given weight divided by equivalent weight. तो एक्स ग्राम इक्विवेलेंट तुमने मान लो पानी में ऐड कर दिए, ये बात समझ आती है। अब एच टू एस ओ फोर भी डाल दिया, मीडियम एसिडिक हो गया और सैंपल को हमने हीट भी कर दिया। अब ये क्या करेगा, अपना काम करेगा। इसका काम क्या है, ऑक्सीडाइज करना। ये ऑक्सीडाइज करेगा, पानी के अंदर क्या प्रेजेंट थे, ऑर्गेनिक मैटर। तो पानी में जो ये ऑर्गेनिक मैटर प्रेजेंट है, ये ऑर्गेनिक मैटर ऑक्सीडाइज होते रहेंगे टाइम के रिस्पेक्ट में। तो ऑर्गेनिक मैटर ऑक्सीडाइज हो रहे हैं क्योंकि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, इसको ऑक्सीडाइज करेगा। तो यहाँ से ऑक्सीजन क्या हो रही है बच्चे, कंज्यूम हो रही है। ऑक्सीजन, ऑक्सीजन कॉन्टिन्यूसली क्या होती रहेगी, कंज्यूम होती रहेगी। अगर ऑक्सीजन कॉन्टिन्यूसली कंज्यूम हो रही है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ऑक्सीजन कॉन्टिन्यूसली कंज्यूम हो रही है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ऑक्सीजन कॉन्टिन्यूसली क्या हो रही है बच्चे, कंज्यूम हो रही है। तो उसके बाद जब ये अपना काम करेगा तो सिस्टम में कुछ K two C R two seven बच जाती है। ये K two C R two seven बच गई सिस्टम में। मान लेते हैं ये जितनी भी K two C R two seven बची है, ये वाई ग्राम इक्विवेलेंट इसके बच गए हैं।
Y ग्राम इक्विवेलेंट मान लेते हैं इसके बच गए हैं। कितने हमने डाले थे पानी के अंदर? X ग्राम इक्विवेलेंट। कितने बच गए हैं? Y ग्राम इक्विवेलेंट बच गए हैं। अब ये K2Cr2O7 जो बच गई है, अब ये काम नहीं कर रही है, इसका मतलब इसने जितना काम करना था कर चुका है ये, यानी जितना ऑर्गेनिक मैटर डिकम्पोज होना था कर चुका है, ऑर्गेनिक मैटर डिकम्पोज हो गए हैं, तो सिस्टम में इतना K2Cr2O7 बच गया है। अब X तुमने डाला था, Y तुम, Y तुम्हारे पास है, ये बच गया है, तो X माइनस के Y जो ग्राम इक्विवेलेंट है, X minus Y gram equivalent of K2Cr2O7, तो मैं बोल सकता हूं X minus Y gram equivalent of K2Cr2O7 use हुए हैं, used for decomposition of organic matter, used for decomposition of organic matter. Organic matter की डिकम्पोजिशन के लिए ये K2Cr2O7 के X minus Y gram equivalent use हुए हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब जितने ग्राम इक्विवेलेंट K2Cr2O7 के यूज हुए हैं, तो क्या हम बोल सकते हैं इतने ही ग्राम इक्विवेलेंट पानी के अंदर ऑर्गेनिक मैटर के प्रेजेंट थे। तो same number of gram equivalent is also present in the water, that is X minus का Y gram equivalent of organic matter. तो gram equivalent of organic matter आपके सामने आ जाएंगे। तो gram equivalent of organic matter which is equals to X minus का Y gram equivalent of organic matter. तो तुम्हें पानी में कितने ग्राम इक्विवेलेंट पता लग गए हैं किसके? ऑर्गेनिक मैटर के। तो तुम्हारा काम क्या था, ऑब्जेक्टिव क्या था तुम्हारा? तुम्हारा ऑब्जेक्टिव था पानी में ऑर्गेनिक मैटर की कॉन्सेंट्रेशन निकालना। तुम डायरेक्टली ऑर्गेनिक मैटर की कॉन्सेंट्रेशन नहीं निकाल रहे हो, तुम पानी के अंदर ऑर्गेनिक मैटर की कॉन्सेंट्रेशन निकाल रहे हो, इसके इक्विवेलेंट कैलकुलेट कर रहे हो विद रिस्पेक्ट टू ऑक्सीजन। तो कितने इक्विवेलेंट ऑक्सीजन लगेगी इतने इक्विवेलेंट ऑर्गेनिक मैटर को डिकम्पोज करने के लिए, तुमने वो ऑक्सीजन के इक्विवेलेंट निकाले हैं और इस इक्विवेलेंट के कोरस्पॉन्डिंग तुम बता रहे हो इतने ही इक्विवेलेंट पानी में ऑर्गेनिक मैटर के प्रेजेंट है, तो तुम कॉन्सेंट्रेशन बता दे रहे हो ऑर्गेनिक मैटर की। अब ये बात तो समझ आती है, लेकिन प्रॉब्लम आई। प्रॉब्लम क्या आई कि सर हमने x ग्राम इक्विवेलेंट K2Cr2O7 डाला था, लेकिन ये y ग्राम इक्विवेलेंट जो बचा है ये कैसे पता लगेगा कि कितना बचा है? तो उसके लिए तुम टेस्ट को आगे एनालाइज करते हो, टेस्ट को कैरी फॉरवर्ड करते हो। तो ये जो बची हुई K2Cr2O7 है, तुम ये बच गई है पानी के अंदर बच्चे, ये बच गई थी। अब तुम क्या करते हो, पानी में ऐड करते हो इंडिकेटर। क्या ऐड करते हो? इंडिकेटर। इंडिकेटर ऐड करोगे, that is a ferroin. Ferroin क्या एक इंडिकेटर है, ये फेरोइन क्या एक इंडिकेटर है। पेपर में क्वेश्चन पूछता है कि जब हम COD निकालते हैं तो कौन सा इंडिकेटर यूज करते हैं, फेरोइन। तो तुम फेरोइन इंडिकेटर पानी में डालते हो। अब फेरोइन इंडिकेटर, जैसे मैंने बोला इंडिकेटर डाल रहे हो, मींस यू आर गोइंग, आप टाइट्रेशन करने वाले हैं, ठीक है। तो आप टाइट्रेशन करने वाले हैं क्योंकि आपको इसकी कॉन्सेंट्रेशन निकालनी थी कि बची हुई K2Cr2O7 कितनी है। तो जितनी भी K2Cr2O7 बच गई है पानी के अंदर, तुमने पानी में क्या डाल दिया, फेरोइन डाल दिया। फेरोइन इज एन इंडिकेटर। जब तुमने पानी में फेरोइन इंडिकेटर डाल दिया तो पानी का जो कलर है वो कन्वर्ट हो जाता है ब्लू ग्रीन सैंपल के अंदर, ब्लू ग्रीन सैंपल में।
तुम्हें पानी में कलर दिखेगा ब्लू ग्रीन सैंपल, तो पानी का कलर आ जाएगा blue green sample. Blue green sample क्यों बना? क्योंकि जो बची हुई K two C R two seven है ये फेरोइन के साथ रिएक्ट कर जाती है, ये आपस में रिएक्ट करती है और पानी का सैंपल चेंज, पानी में कलर आ जाता है, ब्लू ग्रीन सैंपल का कलर आ जाता है पानी के अंदर। उसके बाद तुम क्या करते हो, टाइट्रेशन करते हो। उसके बाद टाइट्रेशन में टाइट्रेंट जो यूज करते हो वो इंपॉर्टेंट है, टाइट्रेशन। अब तुम क्या करोगे, टाइट्रेशन करोगे, और जो तुम टाइट्रेशन करने के लिए जो टाइट्रेंट यूज करते हो, टाइट्रेंट होता है हमारे पास 0.25 normality ferrous ammonium sulphate, F A S। F A S की फुल फॉर्म क्या है बच्चे, फेरस अमोनियम सल्फेट। तो मैं यहां लिख दे रहा हूं ferrous ammonium sulphate, ferrous ammonium sulphate, मैंने यहाँ पे फुल फॉर्म लिख दिया। 0.25 नॉर्मेलिटी, ये, ये क्या लिखा हुआ है, नॉर्मेलिटी कॉन्सेंट्रेशन है, इसको भी डिटेल में डिस्कस किया हुआ हमने। तो फेरस अमोनियम सल्फेट की कॉन्सेंट्रेशन कितनी है, 0.25 नॉर्मेलिटी। तो तुम पानी के अंदर अब क्या कर रहे हो, टाइट्रेशन कर रहे हो। टाइट्रेशन में टाइट्रेंट तुम्हारे पास है 0.25 नॉर्मेलिटी फेरस अमोनियम सल्फेट। तो तुम अपने सैंपल, तुम वो इस सैंपल में टाइट्रेशन करते रहोगे, करते रहोगे, कब तक, जब तक हमारे सैंपल, जब जब तक हमें एंड पॉइंट नहीं मिल जाता। और एंड पॉइंट कैसे पता लगेगा कि जो तुम्हारा ब्लू ग्रीन सैंपल है वो कन्वर्ट हो जाएगा रेड ब्राउन कलर के अंदर। जो ब्लू ग्रीन सैंपल है बच्चे वो कन्वर्ट हो जाएगा तुम्हारा red brown convert, red brown के अंदर। तो रेड ब्राउन कलर आ गया पानी के अंदर। तो अब टाइट्रेशन में तुम्हारा रोल क्या होता है, टाइट्रेंट का वॉल्यूम मेजर करना कि कितना टाइट्रेंट पानी के अंदर चला गया है। तो तुम यहाँ पे वी एम एल का वॉल्यूम मेजर करोगे, तो वी एम एल तुम्हें कुछ ना कुछ वॉल्यूम मिलेगा, इनिशियल माइनस फाइनल। तो V M L volume required, required to turn the sample from, to turn the sample from blue green to red brown, blue green to red brown. Blue green से रेड ब्राउन में जाने के लिए कितना सैंपल रिक्वायर्ड होगा, कितना वॉल्यूम रिक्वायर्ड होगा, वो वॉल्यूम तुम नोट कर सकते हो। तुमने यहाँ पे क्या नोट कर लिया बच्चे, वी एम एल नोट कर लिया, ठीक है। अब जब तुम वी एम एल नोट कर चुके हो, ये वी एम एल तुम, तुमने बता दिया, इतना वॉल्यूम लगेगा, तुम्हारा काम खत्म। अब तुम करते क्या, अब तुम्हें पता क्या है, तुम्हें पता है कि वी एम एल का वॉल्यूम लगा हमारे सैंपल को कन्वर्ट होने में, ब्लू ग्रीन सैंपल से रेड, रेड ब्राउन सैंपल में कन्वर्ट होने में। अब ये जितना भी वॉल्यूम, जितना भी वॉल्यूम यहाँ पे लगा है, जितना भी वॉल्यूम यहाँ पे लगा है, ये किसका लगा है, के टू, ये किसका लगा है, फेरस अमोनियम सल्फेट का। तो फेरस अमोनियम सल्फेट क्या करता है, रिएक्ट करता है जाके इस बची हुई K two C R two seven के साथ। ये इसके साथ रिएक्ट कर चुकी थी, फेरोइन एक इंडिकेटर है बस, रिएक्ट करने के बाद ही कलर आया है। तो ये फेरस अमोनियम सल्फेट इस K two C R two seven के साथ रिएक्ट करता है, रिएक्ट करेगा कितने, जितना K two C R two seven होगा उतना ही रिएक्शन होगा।
ये रिएक्ट करता जाएगा, रिएक्ट करता जाएगा, ब्लू ग्रीन सैंपल कन्वर्ट होता जाएगा धीरे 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 रेड ब्राउन कलर के अंदर। जब पूरा सैंपल रेड ब्राउन में हो जाएगा तुम्हें एंड पॉइंट मिल जाएगा, तुम्हारी टाइट्रेशन कंप्लीट। जब तुम्हारी टाइट्रेशन कंप्लीट हो जाएगी तो तुम्हें पता लग गया वी एम एल का हमें वॉल्यूम रिक्वायर्ड है। तो इस वॉल्यूम के अंदर कितने ग्राम इक्विवेलेंट होंगे इस फेरस अमोनियम सल्फेट के, ये तुम इजीली कैलकुलेट कर सकते हो। तो तुम्हें पता लग गया है the gram equivalent of ferrous ammonium sulphate in V M L, तुम्हें ये चीज पता लग जाएगी। So gram equivalent of ferrous ammonium sulphate in V M L, ये तुम्हें पता है, निकाल सकते हो क्योंकि कॉन्सेंट्रेशन गिवन है 0.25 नॉर्मेलिटी, नॉर्मेलिटी का मतलब भी पता है हमें क्या होता है। तो कॉन्सेंट्रेशन गिवन है तो आप नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट बता सकते हैं कि इस वी एम एल के अंदर कितने number of gram equivalent ferrous ammonium sulphate के यूज होने वाले हैं। पूरा हमने 2-3 घंटे लिए हुए हैं इस पर्टिकुलर टॉपिक्स के ऊपर, जिसमें हमने पूरा स्टोक्योमेट्री डिस्कस किया हुआ है केमिस्ट्री की। नाउ उसके बाद अब जितने gram equivalent ferrous ammonium sulphate के हैं, again concept same gram equivalent किसके मिलेंगे, Potassium dichromate जो बची हुई थी, equals to gram equivalent of K two C R two O seven left is equals to gram equivalent of K two C R two O seven left. Same equivalent होंगे किस gram equivalent of K two C R two seven left जो बची हुई थी, जो कितनी थी वाई ग्राम इक्विवेलेंट, जो कितनी थी वाई ग्राम इक्विवेलेंट थी। तो तुम्हें क्या निकालना था, तुम्हें ये तो निकालना था कि कितनी K two C R two seven system में बच गई है। अब तुम्हें पता लग गया कितनी सिस्टम के अंदर ग्राम इक्विवेलेंट बच गए हैं। तो x पता था, y पता लग गया, तो x minus y gram equivalent of K two C R two seven use हुई है डिकम्पोजिशन के लिए, that will be equals to x minus y gram equivalent of organic matter. बात खत्म, इतनी सी बात समझ आती है। और इतने ही ग्राम इक्विवेलेंट की तुम्हें क्या लग रही होगी, ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट आई, इतने ही ग्राम इक्विवेलेंट की ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट आई है। तो अगर मैं यहाँ पे इन टर्म्स ऑफ वेट पूछूं तो ऑक्सीजन रिक्वायर्ड फॉर डिकम्पोजिशन, अगर यहाँ पे यह पॉइंट लिखता हूं, oxygen required for decomposition, oxygen required for decomposition, कितनी ऑक्सीजन लग रही है डिकम्पोजिशन के लिए, ऑक्सीजन रिक्वायर्ड कितनी है, ग्राम इक्विवेलेंट पता है, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे इक्विवेलेंट वेट से। So x minus y gram equivalent है, multiply equivalent weight of oxygen, equivalent weight of oxygen. तो ये जो ऑक्सीजन रिक्वायर्ड निकल कर आई for decomposition, that is the total oxygen required to carry out decomposition of total organic matter, and this oxygen is known as the COD. इसको क्या बोलते हैं, Chemical oxygen demand बोल देंगे। दिस ऑक्सीजन, ये इसको हम बोलते हैं Chemical oxygen demand. तो बच्चे ऐसे हम Chemical oxygen demand निकालते हैं। तो पेपर में जो क्वेश्चंस आते हैं तो पूछेगा इंडिकेटर क्या है, पेपर में पूछता है कि टाइट्रेंट कौन सा यूज करते हैं, किस कॉन्सेंट्रेशन में टाइट्रेंट यूज किया जाता है, COD का मतलब क्या होता है, ये सारे डिस्कशन यहाँ पे हो गई है। अब यहाँ तक कोई ये सारे पॉइंट्स समझ आ गए होंगे आप लोगों को। उसके बाद ये कहानी करने के बाद एक ऑब्जर्वेशन से फिर से एक पॉइंट हमारे सामने निकल कर आया और ये पता लगा हमें कि जब हम पानी में बच्चे कोई केमिकल डाल रहे हैं, कौन सा केमिकल जो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है वो भी डाला हमने, मीडियम को एसिडिक भी बनाया, सैंपल को हीट भी किया, इतना सब काम करने के बाद भी ये चीज पता लगी कि ये जो केमिकल्स हैं ये ऑर्गेनिक मैटर 100% डिकम्पोज नहीं हो रहा है। यानी कुछ ऐसे पानी में कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मैटर भी प्रेजेंट होते हैं जिसको तुम्हारा केमिकल डिकम्पोज नहीं कर पाता है। तो एक बात आपको ये बात हमेशा याद रखनी है कि K two C R two O seven can not decompose organic matter completely. Completely organic matter को डिकम्पोज नहीं कर सकता। कौन से organic matter? Complex organic matter. पानी में कुछ ऐसे कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मैटर भी प्रेजेंट होते हैं जिसको तुम्हारा केमिकल भी डिकम्पोज नहीं कर पा, कर पा रहा है। अगर तुम्हारा केमिकल भी डिकम्पोज नहीं कर पा रहा है तो इसका मतलब तुम्हें यहाँ पे जो रिजल्ट मिलता है उस रिजल्ट में क्या मिलेगा? एरर मिलेगा। यहाँ पे जो तुम्हें रिजल्ट मिलेगा बच्चे, क्योंकि तुमने बोला oxygen required for decomposition of organic matter और टोटल ऑर्गेनिक मैटर तो डिकम्पोज हो ही नहीं रहा है, टोटल ऑर्गेनिक मैटर तो डिकम्पोज हो नहीं रहा है, सिर्फ वो नहीं होगा जो कॉम्प्लेक्स है, बाकी सारे डिकम्पोज होंगे, बाकी सारे क्या होंगे? डिकम्पोज होंगे। उसके बाद एक और पॉइंट हमारे सामने है, ये भी हमें ऑब्जर्वेशन से पता लगा कि ये जो Potassium dichromate है बच्चे, ये इनऑर्गेनिक मैटर को भी डिकम्पोज करता है। K two C R two seven also decompose inorganic matter, some inorganic matter, सारे इनऑर्गेनिक मैटर को नहीं करता, सम इनऑर्गेनिक मैटर। कुछ पर्टिकुलर केसेस के अंदर ये कुछ इनऑर्गेनिक मैटर को भी डिकम्पोज कर देता है, जिसकी वजह से जो अब K two C R two seven पानी में यूज हो रही होती है वो एक्चुअल से ज्यादा यूज हो रही होती है, क्योंकि K two C R two seven organic matter को तो डिकम्पोज करता है, साथ में कुछ इनऑर्गेनिक मैटर को भी डिकम्पोज करता है, जिस वजह से जो K two C R two seven है जो पानी में यूज हो रही है वो एक्चुअल से ज्यादा यूज होगी। तो इसका मतलब अगर एक्चुअल से ज्यादा यूज होगी तो मेरे को ये बताइएगा, यहाँ पे जो हमें वाई ग्राम इक्विवेलेंट मिलेंगे वो एक्चुअल से कम मिल जाएँगे, क्योंकि K two C R two seven जो यूज हो रही है वो एक्चुअल से ज्यादा यूज हो रही है, तो जो बचेगी K two K two C R two seven वो एक्चुअल से कम बचेगी। अगर एक्चुअल से कम बची तो इसका मतलब जहां पे ये x माइनस वाई का रिजल्ट आया है ये एक्चुअल से ज्यादा आ जाएगा। अगर ये रिजल्ट एक्चुअल से ज्यादा आया तो तुम ये बोल रहे हो कि सर पानी में ऑर्गेनिक मैटर के जो ग्राम इक्विवेलेंट है वो ज्यादा है, वो क्या है, ज्यादा है। तो ये तुम आंसर रिपोर्ट करो। इसका मतलब इत, ज्यादा ऑर्गेनिक मैटर के डिकम्पोजिशन के लिए ज्यादा ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट है, तो तुम्हारी जो ये COD की वैल्यू निकल कर आएगी वो ज्यादा निकल कर आएगी। बट COD तो हमने डिफाइन किसको किया है, वो ऑक्सीजन जो सिर्फ डिकम्पोज करती है, या the oxygen required only to carry out decomposition of total organic matter. हमने यहाँ पे इनऑर्गेनिक की तो बात की नहीं है, तो इसका मतलब ये हुआ कि जब हम पानी में कोई केमिकल डाल रहे हैं, केमिकल ऑर्गेनिक मैटर के साथ साथ कुछ इनऑर्गेनिक मैटर को डिकम्पोज करता है, तो इसको हम Chemical oxygen demand नहीं बोलेंगे, इसको हम बोलते हैं बच्चे dichromate demand. This demand is termed as dichromate demand. ये जो डाइक्रोमेट डिमांड होती है ये क्या होती है? The oxygen required to carry out decomposition of organic matter, biodegradable and non biodegradable, plus oxygen required to carry out decomposition of inorganic matter. और जो ये ऑक्सीजन थी बच्चे, जिसको हमने बताया biodegradable plus non biodegradable, total organic matter के डिकम्पोजिशन के लिए जो ऑक्सीजन लगेगी, इसको क्या बोला था हमने? Cod. ये तो हमारी Cod थी। तो डाइक्रोमेट डिमांड जो होती है बच्चे, वो Cod से क्या होती है? ज्यादा होती है। तो टेस्ट जब तुम प्रैक्टिकली काम करते हो, तुम तो डाइक्रोमेट डिमांड निकाल रहे होते हो, लेकिन तुम उसी को क्या बोल दोगे? Cod बोल दोगे। तुम उसी को क्या बोल दोगे? Cod बोल दोगे। उसी चीज को हम Cod बोल देंगे। तुम बोलोगे सर टेस्ट में तो एरर है, तुम बोल रहे हो कि सर टेस्ट में तो एरर है। अब टेस्ट में एरर आने के बावजूद हम क्यों काम कर रहे हैं? तो बच्चे ध्यान दो, मान लो तुम पानी के अंदर Cod, मान लो एक्चुअली में जो Cod है पानी के अंदर वो सपोज दैट 50 मिलीग्राम पर लीटर है, समझने के लिए एक पैरामीटर उठा रहे हैं बस, और तुमने डाइक्रोमेट डिमांड निकाली है, दिस डीडी डाइक्रोमेट डिमांड, ये मान के चलो तुम्हारी आंसर ज्यादा आएगी, डाइक्रोमेट डिमांड की वैल्यू ज्यादा आएगी। मान लो ये तुम्हारा आंसर आता है 70 मिलीग्राम पर लीटर, निकाल सकते हैं वेरी इजीली। अब तुम्हारा जो आंसर आ रहा है वो तो ज्यादा आ रहा है, तुमने बोल दिया कि सर यही Cod है, तुमने बोल दिया कि यही मेरी क्या वैल्यू है, Cod है। तो तुम पानी में ऑर्गेनिक मैटर एक्चुअल से ज्यादा बता रहे हो, तो इसका मतलब तुम ट्रीटमेंट जब करोगे तो वो 70 और 70 मिलीग्राम पर लीटर इतने ऑर्गेनिक मैटर को रिमूव करने के लिए करोगे। जब तुम इतने ऑर्गेनिक मैटर के रिमूव करने के लिए ट्रीटमेंट कर रहे हो ट्रीटमेंट प्लांट में, तो ये वाले ऑर्गेनिक मैटर जो एक्चुअली में प्रेजेंट थे वो कम थे, वो तो रिमूव होंगे ही होंगे। इसका मतलब जो तुम्हारा पर्पस था ऑर्गेनिक मैटर को रिमूव करने का, वो पर्पस तो तुम्हारा फुलफिल हो रहा है। इसका मतलब अगर टेस्ट में एरर है तो एरर आने के बावजूद भी हम लोग सेफर साइड के अंदर हैं, तो इसलिए हम इसको डाइक्रोमेट डिमांड को भी Cod बोल सकते हैं। तो अब जब भी हम टेस्ट परफॉर्म करते हैं तो हम इसी को क्या बोलेंगे बच्चे, Cod बोलेंगे। क्लियर है पॉइंट यहाँ पे? तो Cod का कॉन्सेप्ट बहुत आसान था, कोई ज्यादा मुश्किल नहीं है इसके अंदर। नेक्स्ट वीडियोस के अंदर हम लोग स्टडी करेंगे बीओडी के बारे में, बायोकेमिकल oxygen demand, उसके लिए हम लोग स्टडी करेंगे। तो Cod से रिलेटेड अगर आपका कोई भी डाउट होगा तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। Okay, thank you everyone.